हाई फ्रेंट्स वेल्कम मैं यूटूब शेयर विश्टेक्ट फ्रेंट्स वानी में विश्विन डेंश्टेक्ट यूर्वाचिंग विश्टेक्ट्स आज किसोड़ियों हम बात करने वाले हैं कॉल टैपिंग के बारे में काम कैसे कर लेती हैं को बताने वालाओं कि काल टैपिंग करता है आपको पूरी एक्सेस कर सकते हैं आपके मोबाइल को काल टैपिंग को सबसे पहले बात करते हैं कि कॉल को कैसे को कर सकते हैं आज कल कुछ ऐसे और वाइरस दरसल यह अलाओ करते हैं क्ल टैपिंग के लिए वह आपकी माइक को कंटिनिवसली रिकार्डिंग मोड बे रखते हैं और जब कोई भी कॉल आती है तो सामने का कॉल जो भी होता है वो रिकार्ड कर सकते हैं गाइस मैं कुछ इसमें ब्लैक डोर बनाके नहीं दिखाने वाला क्योंकि यह दरसल इलीगल होगा आपको यूट्यूब पर पता ही होगा कि यूट्यूब के गाइडलाइन के अगेन हम अगर मैं इस टाइप से कोई इंफॉर्मिशन देता हूं तो यूट्यूब मुझे अ मैं अपलोड करूँ एंड आपको यूट्यूब पर इस टॉफिक में कोई सा भी वीडियो नहीं मिलने वाला एंड जो इस टाइप से इंफॉर्मिशन होती है वो नहीं मिलेगी इंटरनेट पर बिकॉस देखिए यहां पर एक तरीका है ब्लेक डोर बनाने के लिए एक तरी दाले जा सकते हैं जो आटोमीटिकली रन करता है एंड गाइस मैं आपको बता देना चाहता हूं यह जो अलाव करती है पर मिसन देती है कॉल रिकॉर्डिंग करने के लिए एंड उसके फीचर होते हैं जो बस हमें कुछ आउन करना पड़ता है सिंपली जिसके थो हम किसी का भी कॉल को टैपिंग कर सकते हैं जो कि हम अपने लीनेक्स सर्वर में कवांडे कर आउन कर सकते हैं तो इसके लिए आपको एंड वाइट के प्रोग्रामिंग आनी जोरी है इसली ज्यादा हाड नहीं होता हाँ थोड़ा सा मुस्किल है विकॉस कॉल रिकार्डिंग के लिए यह फिचर उसमे एड करने होते हैं और आपको सुट के बाद आपको कुछ भी नहीं करना होगा मैं आपको बता दो कि आप अगर इस टाइप से फ्रोग्रामिंग करना आता हो गा तो ही आप से एंडrोईड अप क्रेट कर सकते हैं आपको क्या करना होगा सिम्पली कोई भी करना होगा जो कॉल रिकाडिंग का फीचर हो उसे अपने विक्टम के फोन में डाल कर लॉंच करना होगा एंड गाइस देखिये उसमें अलग अलग चीजे होती है जैसे कि अगर आप किसी से भी बात करों किसी को भी बात करों तो आटोमीटिकली वो रन करता है जो इन फॉर् पहले बता दो legal authority यानि कि जो सबसे पहले law enforcement होती है यह उन्हें allow करती है court से permission लेना पड़ता है जो permission लेने के बाद permission later launch होती है उसके बाद ही वो call type के लिए allow करती है उस cases में क्या होता है वो जो पहले किस concept पे उसका call tap करना चाहता है उससे बताना पड़ता है एंड गाइस यह DLX होते हैं जिनमें वो permission allow कर देती है जो कि यह हमारी crime badge and cyber cell की जो होती है उन्हें यह सब permission allow होती है हमारी special agency, spy agency जो यह सारी जो चीजों को करने के लिए उन्हें ज़ुरत नहीं पड़ती because मैं यहां बता दो उन्हें परमिसल लेनी की कोई जूरत नहीं होती because उसके पास self access का एक ऐसा होता है मैं आपको समझाना चाहता हूँ अगर हम किसी से भी बात करते हैं कोई भी police and crime branch जो cyber cell है उनके लिए थोड़ी बहुत permission लेनी की जूरत होती है बट मैं आपको बता दो जो spy app की जो agency है उन्हें यह सब परमिसल लेना नहीं पड़ता spy agency को यह सब कुछ नहीं करना पड़ता उसे government के थो अलाव होती है किसी कभी call tap करने के लिए and जो government होती है जो cyber cell and crime branch होती है वो court से permission तूरन मिल जाता है उन्हें कुछ थोड़ी बोड इस्ट्यूस होती है बट उन्हें तूरन से permission मिल जाता है code से कोई issues नहीं होती सो फ्रेंट्स मैं अब आपको बतातों यह जो लेटर है यह सीध्य जाता है हमारे service provider ISP के पास फ्रेंट्स यह जो लेटर उसके पास जाता है जो हमारे service provider है उसके पास जाएगा यह लेटर जैसे उसके पास पहुचेगा वह लोग क्या करते हैं उस पाटिकोली नंबर को पाटिकोली सक्स या जो system है वहाँ setup कर देते हैं और प्रस्टल यह क्या होता है यह जो system आपकी call recording के लिए on कर देता है बेसिकली मैं आपको समझाना चाहूं तो और साथ साथ जो इसके real time में monitoring करने का access provide कराता है अब यह क्या होता है मैं आपको basically समझाना चाहूं तो यह जो system होता है यह real time में monitoring करने का access provide कराता है एंड यह क्या करता है, जो भी data, जो भी call, SMS, जो भी internet पर यूज कर रहे हैं, आप लोग उसकी data को एक collect कर सकता है, okay guys, यह आप लोग की data को collect करने के बाद क्या करता है, system में storage कर देता है, जो भी system में storage data है, उसे SMS के थूरू send करता है, जो हमारी CMS के पास भेज देता है, यह जो CMS यह एक प्रकार की central management server होता है, यह दरसल क्या करता है, यह एक प्रकार का ऐसा server होता है, जो file आती है, उसे easily accessible provide कराती है, okay friends, and इस में अधर को थूरू, जो हमारी government है, बोलना चाहिए, जो cyber cell and crime agent, जो police है, यह allow करती है, जिसकर थूरू, वो किसी के भी call को tap कर सकते है, and easily access कर सक I hope guys, आपको यह समाज में आ गया होगा, कि यह सब सीजे कासे work करती है, अगर आपको यह वीडियो वीडियो को like करते है, and जो हमारी channel में आया हमारी channel को subscribe कर ले, बगर लिए बैल आइकन से click कर ले, ताकि मैं कोई सब यह वीडियो अप्लोड करूँ, तो आप तक सबसे पहले So thanks for watching my video.